नमस्कार सभी शिक्षक बंधुओं से निवेदन करता हूं, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel शिक्षा जगत के चैनल राष्ट्रहित में चैनल रॉकिंग इन्फॉर्मेशन पर। मैं आपके साथ विजय सर। यहां पर बात करेंगे दोस्तों बाल विकास के टॉप थर्टी क्वेश्चन, चाहे सी टेट, यूपी टेट, संविदा वर्ग तीन, एमपी वर्ग तीन की बात करें, एमपी टीट की बात करें, सभी शिक्षक भर्ती के लिए छठवां प्रैक्टिस सेट है आपका। इसके पहले हमने पांच प्रैक्टिस सेट अटेंड कर चुके हैं आप लोग, ठीक है। वीडियो अपलोड हो चुका है, यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा, जरूर उनको देखें अगर पहली बार चैनल में आए हैं। सभी आपके क्वेश्चन एनसीईआरटी के के पर आधारित रहेंगे, ठीक है, आपके सिलेबस के अनुसार रहेंगे। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो पिछले वीडियो में हमने आप लोगों को एक क्वेश्चन दिया था, आप लोगों ने इसका आंसर भी दिया था, बहुत सारे लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे हैं। इसका सामाजिक अधिगम आरंभ होता है, अलगाव से होता है, भीड़ से होता है, संपर्क से होता है। तो यह किससे होता है भैया? यह होता है आपके संपर्क से होता है। जो सामाजिक अधिगम होता आरंभ, सामाजिक अधिगम यानी कि अधिगम क्या होता है? पढ़ना, लर्निंग करना। समाज से जो हम सीखते हैं तो क्या होता है, समाज के जब हम संपर्क में आएंगे तभी हम उनसे सीख पाएंगे, ठीक है। तो चलिए यह क्वेश्चन का सिलसिला जारी रहेगा, तो आज ही चैनल को ज्वाइन करें, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए आपको इनबॉक्स में नोटिफिकेशन आते रहेंगे। चलिए फिर क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है आपके सामने, कौन सा अधिगम सिद्धांत है व्यक्ति को मनोवैज्ञानिक प्राणी मानता है? ऐसा कौन सा आपका अधिगम का सिद्धांत है जो व्यक्ति को मनोवैज्ञानिक प्राणी मान लेता है? व्यवहारवाद है, प्रबलन है, मनोविश्लेषणवाद है या क्षेत्र सिद्धांत है? तो भैया वह आपका कहलाता है क्षेत्र सिद्धांत, ठीक है। क्षेत्र सिद्धांत जो होता है अधिगम का, ऐसा सिद्धांत है जो व्यक्ति को मनोवैज्ञानिक प्राणी मान लेता है, ठीक है। अधिगम एक सापेक्षिक प्रक्रिया है सिद्धांत के अनुसार। किसके सिद्धांत के अनुसार आपका अधिगम एक सापेक्षिक प्रक्रिया है? मनोविश्लेषणवाद सिद्धांत के अनुसार, शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत के अनुसार, प्रयास व त्रुटि के सिद्धांत के अनुसार या क्षेत्र सिद्धांत के अनुसार। तो अधिगम एक सापेक्षिक प्रक्रिया है, किस सिद्धांत के अनुसार आपका सापेक्षिक प्रक्रिया है? वह क्षेत्र सिद्धांत के, ठीक है। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सभी अपडेट क्वेश्चन रहेंगे, महत्वपूर्ण टॉप थर्टी क्वेश्चन है। आप लोग कितना स्कोर कर पाते हैं नीचे आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। क्वेश्चन यहाँ पे ध्यान दीजिए, सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, वीडियो अंत तक देखिए और एंजॉय कीजिए। अधिगम अंतरण का थॉर्नडाइक का सिद्धांत कहा जाता है। जो दोस्तों आपका अधिगम का अंतरण का है थॉर्नडाइक का सिद्धांत। देखिए पहली बात बता दूं, थॉर्नडाइक के सिद्धांत है अधिगम का अंतरण एक आपका सिद्धांत है। किसका है? थॉर्नडाइक का सिद्धांत है। यहाँ से क्वेश्चन बन गया। लेकिन कहा जाता है, क्या कहा जाता है? समानता का सिद्धांत कहा जाता है, अनुरूप तत्वों का सिद्धांत, औपचारिक नियमों का सिद्धांत या उक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अनुरूप तत्वों का सिद्धांत कहा जाता है। अगला प्रश्न आ चुका है स्क्रीन के सामने।
कि राष्ट्रीय पाठ्यक्रम की रूपरेखा 2005 एनसीएफ किस अधिगम सिद्धांतकार के मत का समर्थन करती है। देखिए मैंने एनसीएफ का एक पार्टिकुलर वीडियो बना रखा है, उसको एनसीएफ से जितने रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं सभी वहाँ पे बताया है, तो उस वीडियो को जरूर आप लोग देखें, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा गया कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा जो है आपकी एनसीएफ है वह किस अधिगम सिद्धांतकार के मत का समर्थन करती है? थॉमसन, बंडूरा, थॉर्नडाइक, ब्रूनर। तो इसका राइट आंसर ब्रूनर के सिद्धांत का क्या है, सिद्धांत की जो मत है उनका अनुसरण करती है। अगला प्रश्न है आपका कि सामूहिक जो है, क्या दिया प्रश्न, सामूहिक गतिशास्त्र के अनुसार शिक्षण अधिगम, जो सामूहिक गतिशास्त्र के अनुसार शिक्षण अधिगम प्रक्रिया प्रभावी होती है यदि अधिकतर अंतःक्रियाएं हो, किनके मध्य, विद्यार्थी विद्यार्थी के मध्य हो, अध्यापक विद्यार्थी के मध्य हो, या आपके दोनों हो, या विद्यार्थी अभिभावक अध्यापक के मध्य हो। समूह गतिशास्त्र के अनुसार शिक्षण जो होता है वह अधिगम प्रक्रिया प्रभावी होती है, प्रभावी होती है यदि अधिकतम अंतःक्रियाएं क्या हो, कैसी होनी चाहिए भैया, विद्यार्थी विद्यार्थी और अध्यापक विद्यार्थी अगर दोनों हो तो आपकी क्या हो जाएगी, अधिगम प्रक्रिया प्रभावी होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पर अगला प्रश्न आ चुका है स्क्रीन के सामने, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि पियाजे द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को उल्लेखित करने वाली शब्दावली है। पियाजे द्वारा, जीन पियाजे, कोहलबर्ग, थॉर्नडाइक, ये सभी आपको सिद्धांत जो रिलेटेड इनसे जरूर क्वेश्चन आते ही आते हैं बाल विकास में, ठीक है। 4-5 नंबर के इनसे आ जाते हैं मनोविज्ञान वैज्ञानिक से, तो उसका भी पार्टिकुलर वीडियो बना रखा, प्लेलिस्ट में जाइए जरूर वहाँ पे ज्वाइन कीजिए और एंजॉय कीजिए। पियाजे द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को उल्लेखित करने वाली शब्दावली है, जो पियाजे द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को उल्लेखित करने वाली शब्दावली किसके द्वारा, पियाजे द्वारा, ठीक है। अनु का अनुप्रतीकात्मक होगा, प्रतीकात्मक होगा, स्कीमा होगा, अहम केंद्रित होगा। देखिए दोस्तों, पियाजे द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को उल्लेखित करने वाली जो शब्दावली है आपकी वो कौन सी हो जाएगी, स्कीमा कहलाती है। तो हर भाई बहन से निवेदन करता हूँ वीडियो अंत तक देखिए, समझ के जाइए, 30 क्वेश्चन अटेंड करिए और कितना स्कोर कर पाते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर आप लोग बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रशिक्षण एवं अभ्यास संबंधित है। देखिए अगर आप आज अगर जुड़ रहे हैं, पहली बार आए हैं, तो पिछले वीडियो उनको धीरे धीरे करके सभी वीडियो जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। प्रशिक्षण एवं अभ्यास संबंधित है संज्ञानवाद से, व्यवहारवाद से, निर्मितवाद से, उक्त में से कोई नहीं। तो प्रशिक्षण एवं अभ्यास संबंधित है, किससे संबंधित होता है भैया, व्यवहारवाद से संबंधित होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम के अंतर्दृष्टि सिद्धांत को प्रभावित करने वाला नहीं है, यानी इसमें से आपको बताना है कि कौन सा एक अधिगम के अंतर्गत जो सिद्धांत को प्रभावित करने वाला नहीं, यानी कि आपका निगेटिव क्वेश्चन है। कैसा क्वेश्चन है ये, निगेटिव क्वेश्चन है। तो इसका आंसर बुद्धि, व्यक्तित्व, प्रत्यक्षीकरण या अनुभव होगा। तो एक सौ वन फिफ्टी एट का आंसर क्या हो जाएगा भैया? व्यक्तित्व हो जाएगा, ठीक है। देखिए अभी तक हमने 158 क्वेश्चन अटेंड कर लिए हैं बाल विकास के, इसके पहले वीडियो जरूर देखिए, जाइए चैनल ज्वाइन कीजिए, प्लेलिस्ट जाइए वहाँ पे देखिए। और साथ ही मैं बता रहा हूँ 500 प्लस एमसीक्यू कराएंगे। इसके बाद आपके शिक्षण शास्त्र के जो कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, ठीक है, दो, दो ढाई सौ क्वेश्चन वहाँ पे हम एमसीक्यू आपके लेंगे। तो भैया यहाँ पे अपना टारगेट जो तीस में तीस है वो पूरा हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जैसे आपका यहाँ पर कि देखिए ऐसे भी क्वेश्चन इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में, कैसे क्वेश्चन आइए देखते हैं। जैसे यहाँ पे दिया है कि B बराबर एफ पी ई समीकरण जिसके द्वारा दिया गया है, ये समीकरण किसके द्वारा दिया गया था, ठीक है, जो आपका बी एफ पी बराबर ये दिया गया है, तो किसके द्वारा दिया गया भैया, आइए चलिए ऑप्शन पे देखते हैं। मिलर द्वारा दिया गया, क्लर्क हल द्वारा दिया गया, ठीक है, किसके द्वारा दिया गया, चलिए आप लोग कमेंट करके बताइए इसका आंसर क्या होगा। देखिए आप लोग कमेंट करके इसका आंसर बताइए, ठीक है, क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न आ चुका है स्क्रीन के सामने कि निम्न में से कौन सा कारक जो है थॉर्नडाइक के अधिगम से सुमेलित नहीं है, सुमेलित नहीं है, निगेटिव क्वेश्चन आ गया। थॉर्नडाइक के अधिगम से सुमेलित नहीं है, ऐसा कौन? तत्परता, अभ्यास, गुणवत्ता, प्रभाव। देखिए तत्परता का नियम है, अभ्यास का नियम है, प्रयास का नियम है, लेकिन आपका गुणवत्ता का नियम जो है थॉर्नडाइक में नहीं है, ठीक है। तो इसका मैंने स्पेशल वीडियो बना रखा है, वो जरूर चैनल में जाएं और बाल विकास मनोविज्ञान का प्लेलिस्ट मिलेगा, वहां पे आपको जरूर ज्वाइन करें। सभी का थॉर्नडाइक, पावलोव हो गया, ठीक है, पी जीन पियाजे जी हो गए, सभी का पार्टिकुलर वीडियो आपको मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ से आपके पाँच से छः नंबर क्लियर हो जाएंगे। तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन आपका नहीं है, सुमेलित नहीं है, ठीक है। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा आंसू आसुबेल द्वारा दिया गया अधिगम का प्रकार नहीं है। जो आसुबेल द्वारा अधिगम के प्रकार दिए गए हैं वो निगेटिव क्वेश्चन हो गया, नहीं है, तो भैया कौन सा नहीं है, एक नहीं होगा, बाकी आपके प्रकार होंगे, ठीक है। देखिए मैं बता देता हूँ, विभेदीकरण आपका नहीं है आसुबेल द्वारा दिए गए जो अधिगम के प्रकार है, लेकिन अभिग्रहण है, रटकर है और अन्वेषण है, आपका विभेदीकरण नहीं है, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, देखिए सुमेलित से आपका एक दो क्वेश्चन जरूर आता है कि सूची एक, सूची दो, दो सूची दे दी जाती है, उनको आपको सुमेलित करना होता है, ठीक है। और सुमेलित आप लोग कैसे करते हैं, देखिए यहाँ पे चार दे दिया गया है, ठीक है, चार में से फिर आपको यहाँ ऑप्शन नीचे दे दिया जाएगा कि आपका ऑप्शन कौन सा सही होगा, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ पे बताना कि कौन सा आप लोगों को सही होगा, ठीक है। तो चलिए हम क्वेश्चन पे रीड करते हैं। ये आ गया सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दी गई है, ठीक है। पहले सूची में दिया गया है वैज्ञानिक नाम दिए गए हैं, दूसरे सूची में उनकी समय सिद्धांत दिए गए हैं, उनकी क्रियाएं दिए गए हैं, उनके प्रकार दिए गए हैं। तो देखिए थॉर्नडाइक का सिद्धांत कौन सा कहलाएगा भैया, तो थॉर्नडाइक का सिद्धांत आपका उद्दीपन, उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत कहलाता है। पावलोव का कैसा सिद्धांत कहलाता है, अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत कहलाता है। क्लार्क जो हल है इसका क्या है, पुनर्बलन का सिद्धांत कहलाता है। और कोहलर का क्या कहलाता है, अंतर्दृष्टि का सिद्धांत कहलाता है। ये सभी आपके थॉर्नडाइक के जो थॉर्नडाइक हो गया, पावलोव हो गया, कोहलर हो गया, जीन पियाजे हो गया, ये आपको पार्टिकुलर मैंने वीडियो बना रखा है, इनसे क्वेश्चन जरूर आते हैं, वीडियो देखना मत भूलिएगा, ठीक है।
तो चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए। देखिए थार्नडाइक है किसका भैया? उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत थार्नडाइक का है। पावलोव किसका है? अनुकूलित अनुक्रिया का है। क्लर्क हल किसका है? पुनर्बलन का सिद्धांत है। और कोहलर किसका भैया? अंतर्दृष्टि सिद्धांत है। याद कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न देखेंगे, कथन से एक क्वेश्चन आ जाता है आपका कि यह कथन है कि एक उत्तेजक प्रतिमान जो एक बार प्रतिक्रिया के समय क्रियाशील है, यदि वह दोबारा होगा तो उस प्रतिक्रिया को उत्पादित करने की प्रकृति रखेगा, प्रवृत्ति रखेगा, सॉरी क्या प्रवृत्ति रखेगा। तो निम्न में से किस सीखने के सिद्धांत को इंगित करता है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ठीक है, इनको अच्छे से रीड कर लीजिएगा, वीडियो पॉज कर समझ करके भी आप लोग रीड कर सकते हैं। तो ये देखिए ऑप्शन दिया गया है, हल का प्रबलन का सिद्धांत है, गुथरी का प्रतिस्थापन का सिद्धांत है, सीखने का क्षेत्रीय सिद्धांत है, स्किनर का प्रबलन का सिद्धांत है, ठीक है। तो भैया क्या सिद्धांत हो जाएगा यहाँ पर? गुथरी का प्रतिस्थापन का सिद्धांत होगा, ठीक है। अगला प्रश्न आ चुका है स्क्रीन के सामने, बहुत अच्छा प्रश्न यहाँ पे दिया गया है। क्वेश्चन आपका यह है कि गुथरी द्वारा दिए गए सिद्धांत में से के एक बार प्रस्तुत होने पर घटित उसी समूह के पुनः प्रस्तुत होने पर मूल ही व्यवहार में परिलक्षित है। देखिए यहाँ पे खाली स्थान दिया गया है, कुछ देखिए चार खाली स्थान दिए गए, यहाँ पर आपको फिलअप करना क्या क्या सही होगा, ठीक है, और ऑप्शन आपके दे दिए गए हैं, ठीक है। ये आपका देखिए इसमें चौथा ऑप्शन आपका सही है, क्या होगा? पहले उद्दीपक होगा, ठीक है, यानी कि <clears throat> Guthrie द्वारा दिए गए सिद्धांतों में क्या उद्दीपक के लिए बार प्रस्तुत होने पर घटित अनुक्रिया उसी समूह की या के उद्दीपक पुनः प्रस्तुत होने पर मूल अनुक्रिया व्यवहार में परिलक्षित होता है, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया, बहुत अच्छा प्रश्न यहाँ पे दिया गया है कि श्रृंखला, जो श्रृंखला अधिगम सिद्धांत में उच्चतर अधिगम है, जो श्रृंखला अधिगम का सिद्धांत होता है उसमें उच्चतर अधिगम पूछा गया है। तो भैया श्रृंखला अधिगम के सिद्धांत में जो उच्चतर अधिगम होता है आपका, वह होता है नियम अधिगम, ठीक है, नियम अधिगम होता है, उच्चतर होता है, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा, उच्चतर होता है आपका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि आसुबेल द्वारा दिए गए आधुनिक संज्ञानात्मक अधिगम सिद्धांत के अनुसार सर्वोच्च अधिगम प्रकार है। आसुबेल द्वारा दिए गए जो आधुनिक संज्ञानात्मक हैं अधिगम सिद्धांत के अनुसार सर्वोच्च अधिगम प्रकार है, तो आपका कौन सा है भैया? अर्थपूर्ण अन्वेषण सीखना, ठीक है। अगला प्रश्न आ चुका है, सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट है और 30 में से कितना स्कोर कर पा रहे हैं आप लोग, नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, वहां पर आप लोग जरूर अपना अपना स्कोर जरूर दें, ठीक है। क्वेश्चन है, पावलोव के शास्त्रीय अनुबंधन में घंटी की आवाज़ है। जो पावलोव हैं, ठीक है, उन्होंने शास्त्रीय अनुबंधन में घंटी की आवाज़ क्या बताई है?
ठीक है, अनानुबंधित अनुक्रिया, अनुबंधित उद्दीपक, अनानुबंधित उद्दीपक या अनुबंधित अनुक्रिया। ठीक है, तो पावलोव के शास्त्रीय अनुबंधन में जो घंटी की आवाज़ है वह कहलाती है अनुबंधित उद्दीपक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सभी प्यारे मित्रों से, सभी भाई बहनों से निवेदन करता हूं, चैनल को ज्वाइन करें, शेयर करें। आपका परिवार है, अपना परिवार है, अपने परिवार को बड़ा करना ही अपनी सबसे अच्छी नीति होती है और यही नीति साबित करना है आप लोगों को। क्वेश्चन है, कोहलर के, कोहलर ने सुल्तान के साथ किए गए, कोहलर ने सुल्तान के साथ किए अंतर्दृष्टि अधिगम के प्रयोग किस द्वीप पर किए? बहुत अच्छा प्रश्न है, वीवीआईपी क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा सभी हर भाई बहन कि कोहलर ने सुल्तान के साथ किए अंतर्दृष्टि अधिगम के प्रयोग किस द्वीप पर किए, कौन से द्वीप पर किए थे? बहुत ही बहुत अंदर वाली बात है, अंदर वाला क्वेश्चन है, डीपली क्वेश्चन है, इसको जरूर पढ़िए। तो भैया टेनेरिफ द्वीप, उस द्वीप का क्या नाम है जहां पर कोहलर ने सुल्तान के साथ अंतर्दृष्टि अधिगम के प्रयोग कर द्वीप पर किया? तो टेनेरिफ उस द्वीप का नाम है। द्वीप का नाम क्या है? टेनेरिफ। ठीक है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, बंडूरा के सामाजिक अधिगम सिद्धांत में, जो बंडूरा के सामाजिक अधिगम का सिद्धांत है उसमें अवधान आवश्यक है, पुनर्बलन आवश्यक है, अवधान एवं पुनर्बलन दोनों अनिवार्य है या उक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अवधान आवश्यक है। जो बंडूरा के सामाजिक अधिगम सिद्धांत में क्या है आपका? अवधान आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, पियाजे के अनुसार पूर्व संक्रियात्मक जो है, पियाजे के अनुसार जो पूर्व संक्रियात्मक है वह कौन सा है भैया? तो वह आपका है प्रतिमूर्ति निर्माण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस मनोवैज्ञानिक या विद्वान का सिद्धांत गेने के अंटसोपानिकी, क्या है, अंटसोपानिकी अधिगम सिद्धांत में प्रयुक्त चिन्ह अधिगम से मेल खाता है? तो भैया क्या होगा? पावलोव हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट डीपली क्वेश्चन है, अंदर की बात कर रहा हूँ, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है, क्वेश्चन देखिए कि इन तथ्यों पर आपको विचार करना है। विचार करने के बाद फिर आपको नीचे दिया गया है आपके कौन-कौन से सही होंगे। ठीक है, तो चलिए तथ्यों को पहले पढ़ लेते हैं। वस्तु प्रदर्शन, पाठ्य पुस्तक का मौन वाचन, कहना व करना, चित्र देखकर उसकी व्याख्या सुननी, सामूहिक परिचय, वीडियो फिल्म देखना सुनना। एडलर खेल के अनुभव शंकु के संदर्भ में धारण सफलता को प्रसिद्ध के रूप में अवरोही क्रम में आपको लिखना है, अवरोही क्रम में लिखना है। ठीक है, किस क्रम में भैया लिखना? अवरोही क्रम में लिखना, ये आपके क्रम लिखे गए हैं। ठीक है, तो चलिए इसका राइट आंसर देख लेते हैं। इसका देखिए पहला बता देता हूँ अवरोही क्रम में आपका क्या आएगा। ठीक है, यहाँ पर मैं देखिए अवरोही क्रम में आपको लिखना, तो अवरोही क्रम में पहला आपका कौन आएगा भैया, ये आएगा। पहला आपका कौन सा आ जाएगा, मान लीजिए पहला हम ए लिख लेते हैं, तो पहला आपका तीसरा ऑप्शन आएगा। इसके बाद आएगा बी ने पांचवा आएगा, कहना करना, सामूहिक परिचय होता है। फिर इसके बाद आपका आता है वस्तु प्रदर्शन आता है, ठीक है। फिर इसके बाद आपका वस्तु प्रदर्शन के बाद क्या आता है, वीडियो फिल्म देखना या सुनना आ जाएगा, ठीक है, चौथे नंबर पर। फिर पांचवें नंबर पे आपके आता है क्या, चित्र देखकर उसकी व्याख्या सुननी, ठीक है, ये पांचवा नंबर हो गया। फिर इसके बाद क्या आता है, पाठ्य पुस्तक का मौन वाचन, यानी कि कहना व करना होगा। इसके बाद कहना करना, फिर आपका सामूहिक परिचय हो जाता है, फिर वस्तु प्रदर्शन होगा। फिर इसके बाद आपका कौ-, कौन सा होता है भैया, वीडियो को फिल्म देखना फिर सुनना। फिर इसके बाद होता है चित्र देखकर उसकी व्याख्या सुननी और फिर पाठ्य पुस्तक का मौन वाचन। ये आपका क्या क्रम है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, और वही क्रम में आपका क्वेश्चन अगला देख लेते हैं। अलग अलग क्षेत्रों या विषयों में एक समान नियम में ढूंढ लेना या श्रृंखला अधिगम सिद्धांत के अनुसार कौन सा अधिगम है। अलग अलग क्षेत्रों में या अलग अलग विषयों में एक सामान्य नियम को ढूंढ लेना श्रृंखला अधिगम सिद्धांत के अनुसार कौन सा अधिगम कहलाएगा आपका, ठीक है। तो कौन सा होगा भैया इसका राइट आंसर? बहुत ही अच्छा प्रश्न, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, संप्रत्यय हो जाएगा। कौन सा अधिगम होगा? संप्रत्यय अधिगम हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे कि थॉर्नडाइक के सीखने के गौण के नियमों में नहीं है, निगेटिव क्वेश्चन आ गया, नहीं है मतलब निगेटिव क्वेश्चन है। दो ही प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, पॉजिटिव होगा हाँ होगा या नहीं होगा निगेटिव होगा। तो थॉर्नडाइक के सीखने के गौण नियमों में कौन नहीं है भैया, तो इसके लिए जानना जरूरी है कि है कौन है, इसलिए थॉर्नडाइक का वीडियो देख लिए, मैंने बना रखा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो बहुप्रतिक्रिया है वो आपका होता है, आत्मसात, आत्मसातकीकरण जो है वो होता है, साहचर्य परिवर्तन होता है, लेकिन जो प्रभाव है वह गौण नियम में नहीं आता है आपका, ठीक है। थॉर्नडाइक के देखिए दो नियम उसने दिए थे, थॉर्नडाइक महोदय ने दो नियम दिए थे, उसमें से आपका गौण नियम है, गौण नियम में आता है बहुप्रतिक्रिया, आत्मसात्मीकरण, साहचर्य परिवर्तन, प्रभाव आपका गौण नियम में नहीं आता, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि थॉर्नडाइक द्वारा प्रतिपादित अधिगम के मुख्य नियम कितने हैं। थॉर्नडाइक द्वारा जो प्रतिपादित अधिगम के मुख्य नियम कितने हैं भैया बताइए, चलिए फटाफट बताइए कितने नियम है। तो तीन नियम है। थॉर्नडाइक द्वारा जो प्रतिपादित अधिगम के मुख्य जो नियम है वो आपके तीन नियम है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत में अधिगम प्रक्रिया में की गई त्रुटियों को किस नियम के अंतर्गत रखा जा सकता है। उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत के अधिगम प्रक्रिया में की गई त्रुटियों को किस नियम के अंतर्गत रखा जाता है आपको, ठीक है, वह कौन से नियम है, तो भैया बहुप्रतिक्रिया की जो नियम है उसके अंतर्गत रखा जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अधिगम में अभ्यास के महत्व पर बल डालने वाला सिद्धांत कौन है? जो अधिगम होता है, लर्निंग होता है, सीखना होता है, जो अभ्यास के महत्व पर बल डालने वाला सिद्धांत होता है, तो भैया वह कौन सा सिद्धांत होता है? वह चयन व संयोजन का सिद्धांत होता है। ठीक है, I hope आप लोगों को सभी क्वेश्चन पसंद आए होंगे। तीस में से कितना स्कोर कर पा रहे हैं, नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप लोग जरूर वहाँ पे अपना अपना स्कोर कार्ड जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करें और सभी फ्रेंड्स में शेयर करें, क्योंकि सबका सबका साथ सबका विकास हमारा सपना, शिक्षक को अपना। जय हिंद, वंदे मातरम। ठीक है, राष्ट्रहित में चैनल है, राष्ट्रहित में समर्पित चैनल है और पीडीएफ फाइल भी आपको फ्री में उपलब्ध होती है। वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। व्हाट्सएप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, फ्री में पीडीएफ फाइल पाएं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, यदि बालक को किसी विषय में अध्ययन हेतु बाध्य किया जाता है, अगर मान लीजिए बालक को हम क्या है बिल्कुल बाध्य करते हैं, नहीं आपको मैथ्स पढ़ना है, आपको इंग्लिश पढ़ना है, तो किस नियम के अनुसार अधिगम पर कैसा प्रभाव पड़ेगा? ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन देखेंगे, तत्परता का नियम यानी प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, तत्परता का नियम पड़ेगा, प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे कि निम्न में से सीखने में सहायक नियम नहीं है। निगेटिव क्वेश्चन आ गया, तो भैया सीखने में जो सहायक नियम है वह कौन नहीं है? तो देखेंगे जो डी डी ऑप्शन दिया है वो देखिए बता देता हूँ, यहाँ पे देखिए आपका एक क्रम दिया, सही कूट आपको बताना है। तो डी ऑप्शन क्या है, चौथा और छः दिया है, मतलब यानी कि सॉरी तीसरा और छठवां दिया है, तो वो आपके क्या नहीं है। ठीक है, तीसरा और छठवां आपके नहीं है, इसमें क्या हो जाएंगे, गौण नियम सहायक नियम नहीं कहलाएंगे। ठीक है, यानी रुचि का नियम और आपका असंतोष का नियम, ये क्या है, सीखने के सहायक नियम नहीं होते। लेकिन बहु अनुक्रिया का नियम सीखने में सहायक होता है, साहचर्य परिवर्तन का नियम सीखने में सहायक का नियम है, मनोवृत्ति का नियम सीखने में सहायक नियम है, और आंशिक क्रिया का नियम आपका सहायक के के नियम में है। ठीक है, लेकिन आपका ये दो ऑप्शन नहीं है, एक असंतोष का नियम, एक आपका रुचि का नियम। अगला प्रश्न देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, यहाँ पर सभी लोग ध्यानपूर्वक देखेंगे। निर्मितवादी शिक्षण प्रक्रियाओं में शिक्षक की भूमिका है। जो निर्मितवादी शिक्षण प्रक्रिया होती है उसमें शिक्षक की क्या भूमिका होती है? कौशल अर्जित करने में प्रशिक्षित करना, सूचनाओं का स्थानांतरण करना, ज्ञान निर्माण का सरलीकरण करना, या छात्रों में अनुशासन बनाए रखना। तो ये क्वेश्चन आपके लिए सभी के लिए होमवर्क है। अब आप लोग इसका कमेंट बॉक्स में करेंगे, इसका आंसर हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो कैसा लगे लाइक करें, शेयर करें और अपना अपना स्कोर का जरूर कमेंट करके बताएं। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। साथ साथ की मैथ्स की क्लास शुरू होगी, उसको जरूर अटेंड करें। धन्यवाद साथियों।